अब मैं बहुत सम्मान के साथ आज के हमारे विश्वविद्यालय के कुलपति वङछुग दोर्जे नेगी जी से निवेदन करूँगा कि आप अपना संबोधन प्रस्तुत करें।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। परम आदरणीय महामहिम लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जी, राज्यपाल सिक्किम, प्रोफेसर हरिकेश सिंह जी, भूतपूर्व कुलपति लोकनायक लोकनायक जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा और हमारे संस्थान के कुल सचिव डॉक्टर सुनीता चंद्रा जी, हमारे वरिष्ठ आचार्य प्रोफेसर धर्मदत्त चतुर्वेदी जी तथा राज्यपाल के साथ पधारे गणमान्य जन तथा संस्थान परिवार के सभी वरिष्ठ एवं कनिष्ठ प्राध्यापकगण, कर्मचारीगण, हमारे डिप्टी रजिस्ट्रार हिमांशु जी तथा प्रिय छात्र एवं छात्राओं, सर्वप्रथम मैं सिक्किम के राज्यपाल जी का इस पुण्य तथागत के द्वारा धर्म चक्र प्रवर्तन के पुण्य स्थल पर मैं सभी परिवार की ओर से तहे दिल से आपका अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करने चाहता हूँ और वंदन करने चाहता हूँ। सिक्किम भारतीय बौद्ध धर्म दर्शन एवं संस्कृति का एक प्रमुख केंद्र है। सामान्यतः बौद्ध धर्म को हम थेरवाद परंपरा और महायान परंपरा के रूप में देखते हैं। वहीं महायान परंपरा के अंतर्गत सूत्र परंपरा, जिसे हम प्रज्ञा पारमिता ने कहते हैं, और वज्रयान जो तंत्रयान कहलाती है, सिक्किम जो है वज्रयान धर्म दर्शन का एक प्रकार से केंद्र है। वहाँ पर जैसे कि आपने भी कहा, लगभग 200 से भी ज़्यादा मंदिर विहार हैं, जहाँ पर भारतीय बौद्ध धर्म दर्शन और संस्कृति का जो है अध्ययन अध्यापन होता है। इस प्रकार जो है सिक्किम एक दृष्टि से देखा जाए तो हमारे भारतीय प्राचीन जो गुण और ज्ञान परंपरा का एक प्रकार से महान केंद्र रहा है।
भारतीय जो बौद्ध बौद्ध धर्म और संस, संस्कृति है उसको जो है निरंतर बनाए रखने के लिए जो है मैं समझता हूँ सिक्किम जैसे राज्य का जो है महान योगदान है। इस संदर्भ में मैंने जो है राज्यपाल जी के उद्बोधन से, उनके सक्षम नेतृत्व के से जो है, जो मैंने उनकी अभिव्यक्ति के द्वारा मैंने उनके विचार को सुना, उससे मैं अपने को बहुत ही गौरवान्वित मान रहा हूँ और मुझे आशा है कि जो बौद्ध बौद्ध धर्म दर्शन की श्रृंखला है वो निरंतर जो है बने रहेगी। जिस प्रकार सिक्किम बौद्ध परंपरा का केंद्र है, उसी प्रकार यह संस्थान भी बौद्ध धर्म दर्शन के प्रचार प्रसार के लिए जी स्थापित हुआ है। जैसे कि इस पर विस्तार से हमारे प्रोफेसर धर्मदत्त चतुर्वेदी जी ने प्रकाश डाला था। इस संस्थान का एक प्रकार से विजन जो है, क्योंकि भारतवर्ष में बौद्ध धर्म लगभग बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में जो है एक प्रकार से नष्ट प्राय हो गया था, लेकिन तिब्बत के महान सम्राटों और तिब्बत के युवाओं ने सेवन सेंचुरी से लेकर के बारहवीं तेरहवीं शताब्दी तक जो है कठिन परिश्रम करके भारत में आए, यहाँ पर अध्ययन किया और फिर जितने भी भारतवर्ष में तथागत बुद्ध के समय से लेकर तेरहवीं शताब्दी तक जो भी बौद्ध धर्म दर्शन का प्रचार और प्रसार हुआ था, जो वांग में थी, जो साहित्य थे, उसको जो है संपूर्ण तिब्बत में ले जा करके अनुवाद करके जो है आज जो है तिब्बत में बौद्ध धर्म संपूर्ण रूप से वहाँ पर जो है संरक्षित है। इस दृष्टि में यदि आप देखेंगे तो तथागत बुद्ध के वचनों में लगभग सौ वॉलम्स हैं, जिसमें जो कंटेंट की दृष्टि से देखा जाए एक हज़ार एक सौ से भी ज़्यादा है। वहीं पर भारतीय आचार्यों के द्वारा लिखा गया जो ग्रंथ है, जिसमें व्याकरण है, तो छंद है, साहित्य है, आयुर्विद्या है, ज्योतिष है आदि आदि, लगभग चार हज़ार पाँच सौ सतासठ जो साहित्य ग्रंथ हैं उसको जो है तिब्बत के आचार्यों ने, तिब्बत के युवाओं ने संस्कृत से जो है अनुवाद करके जो है संरक्षित करके रखा है। प्राय भारत के इतिहासकार ये मानकर चले थे कि भारतवर्ष में भी एक प्रकार से बौद्ध धर्म दर्शन का जो है संपूर्ण रूप से नष्ट हुआ, ऐसा इतिहासकार मानते हैं। जबकि वास्तव में देखा जाए तो यदि आप इन हिमालयन रीजनों में देखेंगे, अरुणाचल से लेकर सिक्किम से, दार्जिलिंग से, हिमाचल, लद्दाख आदि में कभी भी बौद्ध धर्म संपूर्ण रूप से नष्ट नहीं हुआ है। निश्चित रूप से मैदान में बौद्ध धर्म नष्ट जरूर हुआ है, लेकिन इन हिमालयन क्षेत्रों में जो है बौद्ध धर्म जो है कभी नष्ट नहीं हुआ है।
तो क्योंकि वहाँ साहित्य उपलब्ध है, उन्हीं साहित्यों को आज हम इस संस्थान के मार्फत जो है आधुनिक भाषा में या आधुनिक जनता के भाषा में जो है हम उसको जो अनुदित कर रहे हैं, अनुवाद करके जो है समाज के सामने ला रहे हैं। जैसे कि आपने कहा आज तक लगभग साढ़े तीन सौ से ज़्यादा ज़्यादा ग्रंथों का जो है हमने पुनरुद्धार किया है। तो आज के समय में मैं जब देखता हूँ जो ये संसार जो है अति बौद्धिक हो गया है, भौतिकतावादी का जो है एक प्रकार से लहर है। आज के समय हम जब देखते हैं ना, बाप बड़ा ना बेटा, सबसे बड़ा रुपया की तरह आज ये संस्कृति है। इस संस्कृति को यदि कोई रोके तो मैं समझता हूँ भारतीय चिंतन ही इसका विकल्प है। यही कारण है कि आज लोग युद्ध नहीं बुद्ध की बात करते हैं। जब युद्ध नहीं बुद्ध की बात करते हैं, इस पर मेरा अपना अलग व्यक्तिगत सोच है। जब मैं बुद्ध की बात करता हूँ, यहाँ बुद्ध को मैं शाक्यमुनि बुद्ध के रूप में नहीं लेता हूँ। बुद्ध क्या है? बुद्ध जो अवेकन, जागृत ज्ञान के अर्थ में मैं बुद्ध को लेता हूँ। ये हमारे जो है उपनिषद में भी कहा है ना, तमसो में ज्योति गम्य, हमारा आधार ही क्या है? अंधकार से ज्ञान की ओर जाना जो है भारतीय चिंतन है, भारतीय दर्शन है। इस दृष्टि में यदि हम बुद्ध को देखें, यदि कभी-कभी हम आ, आ, सनातन या हिंदू या सिख या बौद्ध इस प्रकार का शब्दों से अलंकृत करके जब हम व्याख्या करते हैं तो उसमें जो है मैं समझता हूँ समस्या आती है। यदि हम वास्तव में दुनिया का यदि हम नेतृत्व करना चाहेंगे तो हमको ये कहना होगा कि भारतीय चिंतन, ना कि सनातन, ना कि हिंदू, ना कि बौद्ध, अपितु भारतीय चिंतन कैसे दुनिया को नेतृत्व दे सकती है। जब हम भारतीय चिंतन की बात करेंगे, भारतीय चिंतन के अंतर्गत जो सेमेटिक रिलीजन है या अब्राहमिक रिलीजन है उसको छोड़ करके जब हम अब्राहमिक या सेमेटिक धर्म की बात करते हैं, उसमें जो है पूर्व जन्म या परजन्म की व्यवस्था नहीं रहती है और अनेक अंदर हैं जो भी हो, लेकिन जो भारतीय भूमि में जितने भी धर्म दर्शन की उत्पत्ति हुई है वो जो है सब पूर्व जन्म पर जन्म को मानती है, कर्म फल को मानती है, मोक्ष को मानती है। इस धरातल पर जो है मैं समझता हूँ भारतीय चिंतन नाम अगर आप देंगे तो भारतीय चिंतन वास्तव में जो है दुनिया का नेतृत्व कर सकती है, ना कि विशेष धर्म के साथ जोड़ करके अगर हम चाहें कि दुनिया का नेतृत्व करें वो संभव नहीं हो सकता। बौद्ध भी भारतीय चिंतन है, वेद भी भारतीय, उपनिषद भी भारतीय चिंतन, सभी भारतीय चिंतन। भारतीय चिंतन क्या है? इससे पहले पूर्व वक्ताओं ने ये कहा वसुधैव कुटुंबकम की भावना है।
हम्म, सर्वे भवन्तु सुखिनः की भावना है, यत् अहम तत् एते की भावना है। यही विचार, यही भावना जो है हम दुनिया का नेतृत्व करने हम सक, ये विचार, ये चिंतन कहीं दूसरे जगह पर आपको संभव नहीं हो सकता है, क्योंकि पाश्चात्य धर्म दर्शन, सेमेटिक दर्शन के साथ साथ वो जो है जैसे डार्विन थ्योरी के तरह सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, मत्स्य न्याय की बात करते हैं, और वो लोग उनको कुलीन और सभ्य कहते हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, वो उनका चिंतन है, वो उनका दर्शन है। लेकिन भारतीय चिंतन, भारतीय दर्शन, जैसे विवेकानंद जी कहते हैं, नर नारायण की बात करते हैं, संपूर्ण प्राणी मात्र के अंदर जो है बुद्ध, बौद्ध कहें तो बुद्ध प्राप्ति का जो है बीज सभी प्राणियों में है। वही सनातन में कहें तो सभी प्राणियों के अंदर परमात्मा का अंश है, आत्मा है, वही उसी को मैं बुद्ध का बीज मानता हूँ, तथागत गर्भ मानता हूँ। यदि इस प्रकार का कॉन्सेप्ट को लेकर के, इस प्रकार का चिंतन को लेकर के अगर हम आगे बढ़ेंगे, सभी सम्मान है, सभी प्राणी सम्मान है, सभी सुख चाहते हैं, सभी दुख नहीं चाहते हैं। ये भारतीय दर्शन है, ये भारतीय चिंतन है, ये ही चिंतन जो है हमें युद्ध से बचा सकती है। अन्यथा तो आप आज देख रहे हैं दो विश्व महायुद्ध हो चुकी है, लगभग तृतीय विश्व महायुद्ध के कगार पर हैं। यदि हम इससे बचना है तो हमको जो है जो हमारे प्राचीन भारतीय मनीषियों ने जो चिंतन दिया है, वसुधैव कुटुम्बकम की जो भावना हमें दी है, उसको हमको जो है आगे बढ़ाना है। इन्हीं शब्दों के साथ पुनः मैं महामहिम राज्यपाल जी आप आए और इस अतीशा हॉल को जो है आपने अपने ज्ञान और प्रकाश से जो है ब्लेसिंग किया, उसके लिए मैं हार्दिक धन्यवाद देता हूँ। धन्यवाद।